नमस्कार आप देख रहे हैं A1 TV का खास कारेकरम आज का एजेंडा और आपके साथ मैं हूँ आशिश थिवारी आज का एजेंडा में हम चर्चा करेंगे देश का सबसे ज्वलंत मुद्दा नीट एग्जाम नेट एग्जाम को निरस्ट कर दिया गया है तो वहीं नीट को लेकर देश भर में लगातार बवाल देखने को मिल रहा है कई राज्यों में विरोध प्रदर्शन हो रहा है सुप्रेम कोर्ट मामले में सुनवाई कर रहा है इसी मामले में चर्चा करेंगे और चर्चा करने के लिए मिरसाथ इस्टूडियो में मौझूद है डॉक्टर राम सिंग सामोता जी पूर्व शोध छात्र संग अध्यक्ष राजस्तान विश्यूद्याले रोहित मीना जी इकाय अध्यक्ष एबीविप राजस्तान नेट की प्रिक्षा को रद कर दिया गया है लेकिन नीट को लेकर कि अभी भी जांच करने की बात की जा रही है पहले शिक्षा मंत्री मानने को तयार नहीं थे कि एंटीय में कोई गड़बड़ी है फिर उन्होंने इस चीज को एडमिट किया कि एंटीय में सुधार की जो एक्षन सरकार ले रही है क्या वो काफी हैं क्या संतोष्ट है या भी और एक्षन लेने क्या हो शकता है देखें आसी जी में आपके मादिम से सरकार को और देश की यूओं को एक बात से वगत करवाना चाहता हूं कि जो नेट का पेपर हुआ अभी अठारा तारीक और उसको कल रद कर दिया गया है वो भी एंटीए ही लेता है तो जब नो लाक विद्यार्ति ने एक्जाम दिया और उसका साहिद कहीं सुनने को नहीं मिला लेकिन बहुत से बड़े इस्तर पे नेट का पेपर भी लीक हुआ और एंटीए ने संग्यान लेते हुए है शिक्षा सब जगे रात कोई बहुत से ब्यार्तियों को गिरबदार किया गया और ब्यार्तियों के आज भी बयान सोचल मीडिया पर भी वाइरल हो रहे है और जो प्लिस कारवाई कर रही है वो चीजे भी सामने आ रही है और इस पर स्ट्रूप से जिल लोगों ने पेपर लिया वो कि जो पेपर हमें रात को पढ़ाया गया था वही हूब हूब पेपर सुबह हमें परिक्षा में देखने को मिला जब इतना कुछ ध्यार्तियों के दवारा कहा जा रहा है और पेपर लीक होने के सबूत सामने है उसके बावजूद भी बड़े आसरे की बात है कि सुप्रीम के साथ खिलवाड कर रहा है अति शिग्र नीट के पेपर को रद करना चाहिए यह देश की युगां का बहुश्य का सवाल है पार्टी पोलिक्स और विचारदार की बात नहीं है अन्यता विपक्स मजबूती से इस बात को रख रहा है वहीं कहीं कहीं न कहीं सत्तापक्स के उसी का प्र Hersi नहीं किया जाता है क्योंकि अगर अडी रहतीय सरकार अपने बियान को ले करके अपने पूरी विवस्ता हो ले करके एक्शन नहीं लिया जाता है परिक्षा को रद क्रवाने के लिए और पिछली डिबैट में वी यह बात मैंने परमुक्ता सिक नहीं पहीं होना चाहिए उसी का प्रिणाम है कि की जून को पूरे देश में और राष्टान पर देश में विशेश रूप से सब यह का परदसन हो रहा है नीट की परिक्षा को रद करवाने के लिए कर अगर सरकार अति शिग्र नहीं मानती है तो विपक्स के लोग को सदन में चाहे किसी पार्टी और विचारदारा के साथ नहीं होकर अपने खुद के बहुष्चे के साथ में खड़ा हुआ है इसको सरकार गंबीरता से ले एबीबीपी के इकाई अध्यक्ष रोहित मिनाजी मारे साथ में मौझूद है रोहित जी आपसे मैं बातचीत करूँगा लेकिन इससे पहले मैं सुनाना चाहता हूँ राहुल गांधी ने दिली में प्रेस कॉन्फरेंस की है और प्रेस कॉन्फरेंस करके सरकार को आड़े ह मतलब एक ओडर देके जो रूस और युक्रेन के बीच में लड़ाई चल रही थी उसको रोग दिया था ब्रेक लगा दी थी इसरेल और गाजा के बीच में जो लड़ाई चल रही थी उसको भी नरेंद्र मोदी जी ने रोक दिया था मगर किसी ना किसी कारण जो हिंदुस्तान में पेपर लीक हो रहे हैं उसको नरेंद्र मोदी रोक नहीं पा रहे हैं या रोकना नहीं चाहते हैं नुकसान स्टूड़न्स का होता है जो हिंदुस्तान के स्टूड़न्स है मैं जानता हूँ कि आप इन एक्जैम्स के लिए महीनों, सालों काम करते हो यह आपका फ्यूचर है और आपके फ्यूचर से खिलवार किया जा रहा है मज़े प्रदेश में वियापम हुआ और अब उस वियापम को नरेंद्र मोदी जी और उनकी सरकार पूरे देश में फैलाने का काम कर रही है मैं इंस्टिटूशनल कैप्चर की बात करता हूँ मीडिया की बात करी अलग-लग हिंदुस्तान के जो संस्ता हैं उनकी बात की यही एजुकेशन इंस्टिटूशन में हो रहा है पेपर लीग का कारण है कि सारे के सारे वाइस चांसलर्स एजुकेशन सिस्टम को बीजेपी के लोगों ने उनके पेरंट और्गनाइजेशन ने कैप्चर कर रखा है जब तक यह कैप्चर रिवर्स नहीं किया जाएगा तब तक पेपर लीग चलता जाएगा इस कैप्चर को फसिलिटेट नरेंदर मोधी जी ने किया है और यह एक एंटी नैशनल एक्टिविटी है क्योंकि यह देश का भविश्य है और इससे हिंदुस्तान के यवाओं को स्टूडेंस को जबर्दस चोट परती है इंक्वाइरी चल रही है एक को आपने कैंसल कर दिया है अब पता नहीं दूसरे को कैंसल किया जाएगा या नहीं किया जाएगा पर कोई ना कोई तो इसके लिए जिम्यदार है और उनको एक दम पकड़ा जाना चाहिए और उन पे आक्शन लिया जाना चाहिए आपके कोई सवाल हो तो आपने सुना राहूल गांधी ने क्या कुछ कहा सीधे तोर पर आरोप लगाया है कि मोदी सरकार या तो पेपर लीग को रोकना नहीं चाह रही है या फिर रोक नहीं पा रही है यह दोनों संभावनाएं उन्होंने व्यक्त की है और इसी को लेकर के उन्होंने आड़े हाथ लिया है रोईत मिराजी, ABBP के इकाई अध्यक्षर राजस्तान विश्यूद्याले से रोईत जी, जिस प्रकार से राहूल गांधी ने बयान दिया है और जिस पार्टी के सपोर्टेड आपका संगठन है विद्यारती संगठन है अखिल भारती विद्यारती परिशद अधिकान्स, बीजेपी के नेता ABBP संगठन से निकल करके आगे बड़े हैं और बीजेपी जोईन की है या बीजेपी के नेता बने है आज उनके हाथों में सत्ता है और विपक्ष लगातार घेर रहा है क्या कहेंगे नीट को लेकर के इस निकला बने है अखिल भारते विद्यारती परिशद छातरों के साथ जहाँ पर भी अने ह नीट की एक्जम की तेयरे करने है इस्चुडेंट दो या तीन साल का ड्रोप करता है उसके बाद तेयरी करता है उसके बाद उसका परिणाम ऐसे आता है कि बिग जाता है पेपर 24 लाग योग वह उसके बरबाद लुआ है आपकी बात माल लेता हूँ आरोप आरा है आपकी जो विचारधरा से जुड़ी पार्टी है बीजेपी पर आरोप आ रहा है राहूल गांधी ने जो आरोप लगाया है मोधी सरकार या तो पेपर लीग को रोकने में नाकाम है या रोकना नहीं चाहती है यह बात उन्होंने कही है, इस बात से कितना आप, नहीं मेर को तो खुशी है कि राउल गंदी जी ने आज योग लिए पेपर लीग की बात को आगे प्रेस कॉंफरेंस की, इनको तो बहुत पहले आगे कर देना चाहिए था, मैं तो चाहता हूँ अखिल बारते विद्धारती की ऐसा सोचे नहीं है, हमारी तो यहीं मांगे कि पेपर तुरंत प्रवाव से रद दोना चाहिए और सीवी जाच होनी चाहिए, दोस्टियों पर कड़ी से कड़ी करवाई होनी चाहिए, राजस्तान में बीजेपी की सरकार है, बीजेपी के नेताओं से, मंत्रियों से, वि अपना बयान दे दिया, लेकिन जो संगर्ष की बात जाती है, चाहत्रों के हितों की बात आती है, तो क्या अपन जाकर के मिले है, क्या रेस्पोंस मिला है, क्या बात चित हुई है? परदसन दिया था, कि इसके अंदर हम जल्द से जल्द कारवे करेंगे, अगर एक्शन नहीं लिया जाता है, नीट की परिक्षा को रद नहीं किया जाता है, तो ABBP क्या एक्शन लिगे है? विद्यारती परिक्षात कल भी परदसन करेगी, जब तक चात्रों क नया नहीं मि विरोक्रेशी के लोग भश्टा चार करते हैं पेपर बेस्टे भविश्य तो विरोक्रेशी के लोगी उर्पर सक्ति सक कारवई और रीची है। वो अपनी खुद की पार्टी की विचारदारा से जुड़ी सरकार के खिलाफ जो है अंदोलन करने की बात करें हैं चात्रित के को प्रात विक्ता दे रहे हैं बहुत खुशी की बात है। जो बच्चे आगे डॉक्टर बनने के लिए जा रहे हैं जिनके हाथों में हमारा सबका आपका हमारा यहां तक की सत्ता में बैठे लोगों का भी इलाज होने के लिए बविश्य में। वो लोग उस जगे बारतियंता पार्टी की सरकार के दोरा मद्यप्रदेश में व्यापम से शुरू हुआ यह प्रयोग। आज राश्टी इस तरफे नीट तक आकर के खड़ा हो गया और दीके सबसे बड़ी वात अगर सरकार इसमें फेर होती है तो सरकार नेट का भी तो परिक्षा कैंसल करी आप इसकी भी कर दीजे अगर जो जिन बच्चों ने परिक्षार्टियों ने परिक्षा दी बच्चो बच्चुर्ब तक फेरा दीकों इस बीडियो आता है व्यक के निकले जाआ रही है वो इसके अंदर और यह कने विप यह डिऊ यह बcion भुपता है पर तो उसके बावजूद पुलीज जा जांच एजेंसिया है वो सके वीडियो को सीरियस नहीं लिते हैं उसके बावजुद पेपर लिग हो और यापतिस बात पिया है उसको गिरफतार करने के बावजुद दीजा भी इस तरी के कारवाई होती है फिर पांच मही का दिन देखिये आप आशी जी दूर मत जाई यह राजिस्तान की गटना देखिने सवाई मादू पर आपको याद हो चार बच्चों के तो हर्याना के जजड़ जले का एक स्कूल है हरद्याल पब्लीक स्कूल है वहां पे उनका सेंटर आता है और उस सेंटर का जो मालिक है वो है बीजेपी का युवा मोर्चा का अध्यक्षी शेकर यादव आप देखिए उनके सब के एक जैसे नंबर आ रहे हैं भाई इसके जांस्टो कीजे कम से कम यह इत्तफाक नहीं हो स चलेगा और इनके जो सारे गोटाले हैं सारे गपले हैं दब जाएंगे चूंकि सब को पता था कि इस वार लोगसावा के चुनाओ के नतीजे तरिशंक को लोगसाव बनने की संभावना थे तो पेपर लीक में जुड़ा हो माफी है वो भी इस बात को सामझ रहा था कि यह जो नतीजे है वो चार जून को जो लोगसावा के नतीजे है उसे चार जून तक सीमित रहेंगे चर्चा कम से कम 10 या 15 दिन तक लागातार चर्चा है चलेगी मीडिया पर हमारा पूरा गोटाला दब जाएगा पर देखे मैं इस बात को कहना चाह रहा हूं कि अगर सरकार य देखने को मिल रहे हैं सुप्रेम कोर्ट में लोग गये हैं अलग अलग राजियों के हाई कोर्ट में भी ये मामला गया है एंटिये ने सारे मामलों को कलब अप करके सुप्रेम कोर्ट से गुजारिश की है कि सब मामलों को कलब अप करके एक जगा सुनवाई कर ली जाए लेकर के उनको देखर के क्या वह आधार प्रियात नहीं है इस परिक्षा को रद करने के लिए जो आधार अभी तक के सामने आए हैं जांच में वह सब आधार बहुत मजबूत साथ से हैं प्योंकि जो कार्मिक युभाड होता ओता स्टेट गोवर्मेंट तयार हो रही है कि जरूरी नहीं है कि आपका सो प्रतिसत पेपर ही आउट हो अगर आपका पेपर में से 80 सतर पर से 75 पर अगर अ बार आ रहा है और इसके लिए पुरे देश में एक बहुत बड़ा ऐसा इस्तिक कानून होना चाहिए जिसके माद्यम से चीजिज उपर नकेल कशी जा सकी है लेकिन आज एक्जाम होए लगबग डेड़ महीना हो गया जब एक्जाम से पहले ही बहुत से लोगों को एरेस्ट किया चुका है और बहुत से लोगों ने बयान दिये हैं बयारतियों कि हमें हूब हूब पेपर मिला है तो उसके बाद में बड़ा एक आस्रे हो और बड़ा ताजुब सा सवाल है कि आखिरकार पेपर रद करने से दिक्कत क्या है क्योंकि कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा एक सडियंतर है जिसके माधियम से नेट का पेपर रद किया जाया है जबकि वो अठरा तारिक हो हुआ है और कल ही उसको रद किया गया है उसमें भी नो लाक अब्यारती थे और इसमें 24 लाक अब्यारती हैं जिनके साथ में इस देश का स्वास्ते भी जुड़ा हुआ है और जब नेट के पेपर के बारे में इस परकार के कोई एविडेंस हैक नहीं है उन्होंने साइबर क्राइम का एक अटेक होने की संदे के आधार पर नेट का प लेकिन इस देश का युवा सरकार से सवाल है कि आप सत्ता में हो तो कम से कम इस चीज को अपने उपर जोड़ कर या कहीं न कहीं अपनी फैलियर को सिस्टम को स्विकार करने की बजाए आप युवाओं के उपर एक ऐसा चीज थोपना चाहरे हो जिसके साथ में इस आने वा से हुए है एसाई भरती परिक्षा हो पटवारी भरती परिक्षा हो जिनमें आरोपी पकड़े गए डेमिक एंडिडेट बैठा दिये गए हैं और जो सलेक्ट हो करके जिनका प्रशुक्षन चल रहा था उन प्रशुक्षन नार्थियों को वही पर दिया गया बीस अच्छन वी संगति का मामला था हम सब यौने मुमेंट बनाया और सरकार के सामने बड़ा अंदोलन खड़ा करके उसमें संसुदन करवाया पेपर लिक मामले में चाहिए एसाई का हो चाहिए पटवारी का हो किशी का भी पेपर हो हम ततकालीन मुख्यमंत्री जी से बहुत से एहम भूमिका निभाई है तो यह गलत पेमी के अंदर में बैठे वे सरकार को भी नहीं होनी चाहिए कि इस पेपर एक पेपर के वज़े से हमारे उपर कोई परभाव नहीं पड़ने वाड़ा है क्योंकि बहुत से स्टेट में भी चुना होने बाकि है राजिस्तान में उपचुना होना बाकि है और बहुत सी चीजे राजलिती में चलती रहती है लेकिन इस देश का युवा रील से रील से रियलिटी में भी है ऐसे गलत पे में नहीं होनी चीए कि रील पे ही है और आंदोलन मुवमेंट खड़ा नहीं होगा क्योंकि यह 24 लाक युवाउं के स साथ में उनके साथ जुड़े हुए लाकु परिवारों का बविश्य भी जुड़ा हुआ है बिल्कुत आपने पिशली बार जब आये थे आज का एजेंडा में चर्चा किती नीट को लेकर चर्चा किती आपने कहा था जेपी आंदोलन जेसी आहट नजर आ रही है और यू खुद अपनी मांग के लिए सडकों पर उतरने वाला है जी पिछली बार डिबेट में जिम्बा आया था तो मैंने इस बात से अवगत करवाया था कि विपक्स को भी अपनी मैत्वण भूमिकानी भानी चीह है और उसी के आदार पर कॉंग्रेस जो विपक्स में आज सारे देश में और जो विपक्स के अंदर में जहां भी इस्टेट है उन्में और तो वो कीश तारीको कल मुमेंट कर रही है पूरे स्टेट और देश में इसके साथ में चाय एबि पियो और इसके अलवाद को इसे के चत्वालिक है वह वास्तिक्ता से बच्चों का उगत क्यों करवाना चाहते हैं तो इसमें बहुती मोटी मोटी बाते निकल के आई कि कोचिंगों के जो बड़ी-बड़ी सरस्ता हैं चाहे राजस्तान में चाहे सीकर में हो चाहे कोटा में हो उन कोचिंगों के मालिकों की जांच होनी चाहिए बहुत गंबीर विसे है और मैं जिम्मेदारी के साथ में आरोप लगा रहा हूँ कि किन-किन लोगों को एकजाम करवाने की जिम्मेदारी दी गई थी, किन-किन एकजाम सेंटर पे परिक्षा हुई थी, उन कोलेज उन इंस्ट् गात हो रहा है और यह वरक संगर्स की और आहाट है क्योंकि पेपर कौन करीदेगा सीज जी पेपर वही करेदेगा जिसके पास में पैसा है यह जिसके पास में इंकम आप सोर्से जी उस परिवार के पास में वही करीदेगा मेरे जैसा बीपेल परिवार से आने वाला जो इस् student का जो लेवल है वो रील से रियलेटी में आते वे ज्यादा समय नहीं लगे बिल्कुल पोरोश जी जिस प्रकार से युवाओं में आक्रोश देखा जा रहा है राउल गांदी ने प्रेस कॉंफरेंस की है कॉंग्रेस का क्या स्टेंडर क्या कॉंग्रेस भी सटकों पर नजर सब्सक्राइब करेंस के इस मामले को आगामी जो संसा सत्र होने वाला है जिसके अंदर सांसदों को शपत दिलाई जाएगी उसमें भी निश्य तोर्वे कॉंगर्स पार्टी दौरा इस मामले को बिल्कुल पुर्जोर तरीके से उठाए जाएगा और कॉंग्रेस पार्टी यह प्रिकशा में भी पेपर लीक रो और लाको करोडों की दील हुई है उसमें उससे कैसे नकार सकते हैं वाँ भी तो फोल्ट रही है पी तो आंके बन रखी आपकी सरकार से के पार्टी चाहँकए वोगा कि ये तो सरका रों की कहीना की गलतिया होती है और एक होती है तो निश्य तरफे हमें गलती और मंच्छा में फर्क समझना होगा हमारी सरकार ने आज बार्ती जंदा पार्टी की सरकार बनने के बाद में एसा ही के मामलों में बार्ती जंदा पार्टी ने चार कदम चलिए और इत्ना बड़ा डिंडो रहा उसने पीटा अपने आपको सब्सक्राइब करते हैं तो यह राजस्तान के युवाओं का भविश्य समझती तो यह राजस्तान के इन्हों पेपर लीक करवा है इन्होंने खुला दंदा खोल रखा था इनके मंत्रियों ने कि पेपर लीक कराने का आप तुम बेच यह पेपर और पैसे कुमा के अमार को दीजिए जितना कुठारा गात कॉंग्रे सरकार ने पिसले कार्यकाल के अंदर युवाओं के साथ किया वो मै आगी जाके कुछ कर सके और उनकी नीतियों पे चल सके लेकिन आप तो उनके भोईशे को बेचने के लिए आ रहे हो मेरे को तो आज खुजी है मेरे को तो आज खुजी है कॉंग्रेस पाल्टी के राहूल गान्दी जी ने आज कॉंफरेंस करके युवाओं के साथ आने की बात कही है उससे पहले तो कॉंग्रेस आई नहीं थी फिरको तो आज बहुत कुछी होती है मैं कॉंग्रेस और बीजीपी की दोनुं परवक्ता है संगेटनात्म गुरूप से बीपी किशना किसी विचारदारा से बिलोन करते हैं जिसके बीजीपी से आइडिलोजी मिलती ह मैं दोनु को यह कहना चाहरा हूं कि राजस्तान में पेपर आउट हुए ठीक है तो गुजरात में जो पेपर आउट हुआ उत्राखन में जो पेपर आउट हुआ यूपी में जो पेपर आउट हुआ मारास्त में जो पेपर आउट हुआ वो भी कहीना कहीं बाजपा की सरक लेकिन एक दूसरे पर आरोप और प्रत्यारोप लगाने से अच्छा है कि इस बारे में विचारम और मन्थन करने की बजाए जैसे राजस्तान में पहले बर्थपूर्चे आने वाड़े एमेले जो मंत्री भी थे डोक्टर सुभास जी गरग उन्होंने आज दूसरी पार्ट की जो कहते हैं कानी आओ जो वह सी मशीन के अंदर से निकल गया दाग उनके साप हो गए तो यह पार्टियों को स्टेंट के लिए करना पड़ेगा और आप देख लीजिए चाहे कॉंग्रेस से बीजेपी में जाओ चाहे बीजेपी से कॉंग्रेस में आओ इस बार लोग में लेकिन इससे थाबित हो रहा है कि नीट में भी अजारू क्रोड रुपे का गफला हुआ है जो कहीं नरेंदर मुदी जी देश के परदान मंतरी की पास में गया है क्या दर्मिंदर परदान जी शिक्षा मंतरी का उसी के पास भी गया बीरोक्रेसी के लोगों ने जिस द सब्सक्राइब के लिए जोगों के साथ में तो अन्याई और क्यातार हो रहा है तो बोनु पार्टिन के सोच समझ के पुरोजी से जवाब लेते हैं मैं इस बात को कहना चाहूंगा जो मेरे चोटे भाई कॉंगर्शी सरकार पर तत्कलिन सरकार पर आरोप लगा रहे थे और उस समय के जो मंत्री थे सुभाज गर्जी जो उन पर लोग अरोप लगाया करते थे वाज ए इंडिया का इससा है और दूसी बात में इस बात को कहना चाहूंगा कि देखिए हमारी सरकार थी उस समय आपको ध्यान होगा कि केन सरकार की जो एजेंसी एडी उसने राजस्तान मैं इस बात को खुले मन से इस बात को आपको लगता है कि हमारी सरकार के समय में हमारी पार्टी का कोई नेता इसमें इन्वोल था निशित तोर पर आप कारवाई कीजे विद्ध सभूत आप चलान पेश कीजे किजे कोंगर्स पार्टी को स्वागत करेगी शिक्सेमंत्री मदन दिलावार तो डारेक्ट कहरे है कि डोटासरा जी गेलोग जी डोनों लिफने इसमें आशिस जो होता है वो मीडिया में चर्चा मैं बने रहने का शौक होता है में अपना शौक पूरा कर आप यह देशक यह दुर्बागग यह कि जो सत्ता धारी परियाप्त साधन और संसाधन है यह चैमने से दिंडोरा ही पीटा जाएगा परिक्षा में अब तक जो कारवाई सरकार ने की है जो गटना करम है उसको लेकर कि क्या आप चाते हैं क्या उससे संतुष्ट है जो संतुष्ट में सुनवाई हुई है संतुष्ट है और क्या उम्मीद है कि आप आगे चल करके नीट की परिक्षा में जो एक्षन लिया जाएगा और जो आपका संगर्ष है वो सफलता तक पहुंच जाएगा सबसे पहले रोहित मीना जी मैं मेरा तो यही कह रहाएगी जिस प्रकार से सुम्रिम कोर्ट ने माना है जीरो जीरो परसेंट एक परसेंट भी गलती है तो आप मानिये उसको गलती मानगी पेपर लीक को लीक मानिये और कैंसिल कीजिए मेरा तो केंदर सरकार और राजे सरकार जो भी दोसी है उनके वगलाब सीवी जांच में होने चाहिए और पेपर तुरंत परभाव से रद होना चाहिए यह आओ के साथ नियाए होना चीक है राम सिंग जी एक व्यक्ति के पास भी पेपर जाता तो पेपर आउट माना जाता और पेपर में अगर एविडेंस होंगे तो रद कर देंगे यह पिर सरकार को अपने स्टेंड के लिए परिक्षा को रद करना चाहिए आने ता मुमेंट देखने को मेलेगा बिल्कुल पोरुष जी देख आश्य जी मैं तेस बात करने जाओंगा चूंकि मामला सुप्रिम क करना चाहिए जो भी दोषी है उनके खिलाब केंदे जिंसे के द्वारा निश्चितौर के लिए नजीर हो बिल्कुल चलिए आज की चर्चा में शामिल होने के लिए आप तीनों मेहानों का बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर राम सिंग सामोता जी पूरवशोध चात्त संग अद्यक्स रास्तान उनिवर्सिटी रोहित मिना जी काई अद्यक्स रास्तान विशुर्ण